आर्थराइटिस के पाँच ट्रीटमेंट। वजन पर नियंत्रण रखें, keep weight under control. Arthritis को ठीक करने के लिए सबसे पहला उपाय यह है कि आप अपने वजन को नियंत्रित रखें। दरअसल ज़्यादा वजन वाले लोगों को जोड़ों, खासकर घुटने, कूल्हे, पैरों में अधिक तनाव डालता है। ये एक शोध में बताया गया है कि आर्थराइटिस के मरीज अपने वजन को नियंत्रित रखते हैं, आ, उन्हें जोड़ों में दर्द के साथ ही सूजन की समस्या कम हो जाती है और इनके लिए नियमित व्यायाम करें और आर्थराइटिस से समस्या खत्म हो सकती है। रोजाना करना चाहिए exercise. Arthritis patient should exercise daily. गठिया के रोगों के लिए खूब एक्सरसाइज के करना चाहिए। एक्सरसाइज से आपके जोड़ों में लचीलापन होगा, इसके साथ में ही आसपास की मांसपेशियां को मजबूत होने में मदद मिलेगी। इसके लिए आपको चाहे तो टहल सकते हैं, साइकिल चला सकते हैं, तैराकी कर सकते हैं, काफ़ी फायदेमंद होता है। इससे पूरे शरीर की एक्सरसाइज हो जाती है। नियमित व्यायाम करते हैं तो गठिया रोग में आराम मिल सकता है। जानकारी लाभकारी है काली मिर्च। Black pepper is the beneficial in arthritis. गठिया रोग में काली मिर्च काफ़ी काम करती है, क्योंकि काली मिर्च में कैप्साइसिन मौजूद रहता है, जो आर्थराइटिस गठिया में होने वाले दर्द को कम करता है, कम करने में मदद करता है। इनके साथ ही गठिया में हुए जोड़ों में सूजन को भी कम कर सकता है। इनके लिए काली मिर्च शहद के साथ सेवन करने से या फिर भोजन में ही इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरक का seven, use ginger in the arthritis. Ayurveda में अदरक कई सारी समस्याओं के लिए लाभकारी माना गया है। अदरक नेचुरल हीलिंग के एजेंट मौजूद होते हैं। आर्थराइटिस गठिया होने से वाले दर्द में सूजन को कम करने में मदद करता है। इसके लिए अदरक की चाय पी सकते हैं या फिर कच्चा अदरक भी खा सकते हैं। सरसों का तेल की मालिश, गठिया की समस्या होने पर सरसों का तेल आपके लिए काफ़ी काम आ सकता है। ये प्राकृतिक मरहम के रूप में काम करता है। अगर आप नियमित रूप से सरसों का तेल की मालिश करते हैं तो न सिर्फ सूजन के छुटकारा मिलेगा बल्कि दर्द भी कम हो सकता है। नमस्कार, वंदे मातरम, जय हिंद।